के कॉंग्रेस के सहाजादे को पूछो के गड़ीबी सी कैसे हरती है तो वो कहते हैं खटा खट खटा खट सहाजादे को पूछो ग्रोथ कैसे होती है तो वो कैसे ठका ठक ठक साहजादे को पूछो विच्छित भानत बनाने का कोई प्लान है तो वो कहते हैं टकाटक टकाटक कॉंग्रेस के साहजादे की बातें खसरनाख है खुद कॉंग्रेस के लोग इनके कारण कॉंग्रेस छोड़ छोड़ करके निकल रहे हैं कॉंग्रेस के साहजादे को पूछो कि गड़ीबी सी कैसे हरती है तो वो कहते हैं खटा खट खटा खट साहजादे को पूछो ग्रोथ कैसे होती है तो वो कैसे ठकाठ ठकाठ साहजादे को पूछो विट्सीट भानत बनाने का कोई प्लान है तो वो कहते हैं टकाठ ठकाठ साथ्यों दुनिया आज कह रही है कि इंदस्ट्री 4.0 को भारत लीड करेगा लेकिन कॉंग्रेस भारत को लाइसेंस कोटा राज की तरफ दकेलने में जुटी है कॉंग्रेस के साहजादे की बातें खतरनाख है खुद कॉंग्रेस के लोग इनके कारण कॉंग्रेस छोड़ छोड़ करके निकल रहे हैं नवजवान जिनों जिन्दगी के 15-20 साल महत्मपुन वर्ष कॉंग्रेस को दिये वो आज कॉंग्रेस छोड़ करके निकल रहे हैं और आकर के एक बात कहते हैं वो कहते हैं कॉंग्रेस को मावो वादियों ने कबजे में ले लिया है एक समय था जब रेडियो खरीदना हो ना रेडियो तो लाइसंस लेना पड़ता था बीना लाइसंस लेडियो नहीं रख सकते थे क्या आप दुनिया को उत जमाने में ले जा सकते हैं क्या यह लाइसंस राज में देश को ले जा सकते हैं क्या क्या हमें फिर से लाइसंस राज चाहिए क्या देश में भाई यो बैनों मोदी का तो ड्रीम है मैं जो 2047 विक्सित भारत की बात करता हूं नहीं मेरी इच्छा क्या है मैं बताता हूं यह मेरे दिल में पड़ा हुआ है एक मद्यंबर्ग और उपर के जो परिवार है उन परिवारों में से यह सरकार की किच-किच-किच-किच पुरी तरह बंद हो जानी चाहिए सरकार उनकी जिन्दगी से निकलनी चाहिए कि सरकार को आज़त हो गई है हर किसी को टंगड़ाओ मैं उसमें से सरकारों को बाहर निकालना चाहता हूं और गरीब को जब चरूपड़े सरकार 2400 गंते मौजूद होनी चाहिए वरना आज ये काहिट लाओ वो काहिट लाओ डिकना लाओ फनाल लाओ ये करो वो क्या है मतलब भई कब तक है मध्यमबर के लोगों को परिशार करते रहो गए और मेरे मन की इचाह है 2047 तक जब देश विक्षित भारत बनेगा ये सारी किट्पिट चली जाएगी दोस्तों आज जैसे परिशमी लोग जो दिन रात मेहनत करके अपना परिवार आगे बढ़ा रहे हैं देश के विकास में योगदान दे रहे हैं अब ये सहाजाजे की नजर आपकी मेहनत की कमाई पर पड़ी है ये लोग अब कह रहे हैं कि आप जो बेल्स क्रियेट करते हैं आप जो कमाते हैं उसका एक्सरे करेंगे आपके लोकर का एक्सरे होगा अंदर क्या पड़ा है आपके घर का एक्सरे होगा अंदर क्या पड़ा है एक्सरे होगा कितनी गाडिया है आपके संपत्ती आपके पात जो स्त्री धन होगा उसकी जाँच होगी आपके मंगल सुत्र की जाँच होगी